हाय दोस्तों, welcome back to my channel. आइए तो आज हम आटे के gulab jamun बनाते हैं। मेरे चैनल पे अगर नए हैं तो like शेयर subscribe कर दीजिएगा प्लीज़ दोस्तों। एंड आप लोग देखिएगा आटे के gulab jamun कितने रस से भरे रसीले, बहुत टेस्टी बनते हैं दोस्तों। बनाइएगा, मेरी recipe पे बने रहिए। इधर एक कटोरी आटा ले लिया है गेहूं का, इधर मैंने एक कटोरी मिल्क पाउडर ले लिया है। मिल्क पाउडर आप कोई से भी ब्रांड का ले सकते हैं। एक कप दूध ले लिया है। इधर ये एक बाउल लेके हम उसमें तीनों इंग्रेडिएंट डाल देंगे। आप कोई भी माप ले सकते हैं। मैंने एक बाउल ले लिया है, कटोरी उससे माप लिया है। आप कप भी ले सकते हैं। इधर हाफ टी स्पून मैंने डाला है बेकिंग पाउडर और टू पिंच मैंने डाला है बेकिंग सोडा। दो चम्मच डाल देंगे देसी घी। उसको हाथों से मिलाएंगे, जैसे मिलाना चाहें, हाथ हाथों से मिलाना चाहें हाथों से मिला लीजिए, अच्छे से मसल के घी मिल जाए। दोस्तों हाथों का ही काम होता है ये, बस हल्का सा मिला के और फिर इसको थोड़ा सा दूध डालेंगे। दूध को भी थोड़ा हाथों से मिला देंगे, थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे, एकदम नहीं डालेंगे। एक कप दूध आराम से लग जाएगा। ये हाथ देखिए, हाथों से इसको खूब अच्छे से मिला देंगे। हाथों का ही काम है दोस्तों, चम्मच से अब नहीं हो सकता, इसलिए हाथ से इसको अच्छे से सॉफ्ट डो लगाना है, बिल्कुल टाइट नहीं करेंगे और टाइट हाथों हाथों से गूंदेंगे भी नहीं, मतलब हल्के हल्के हाथों से इसको धीरे धीरे गूंद लेंगे। थोड़ा थोड़ा दूध डालेंगे। दूध थोड़ा ज़्यादा भी दो चम्मच लग सकता है ऊपर। अभी तो एक कप मैंने पूरा डाल दिया है। ये देखिए, इधर डो लगा के बस लगा के ऐसे रख देना है। दूध खाली एक ही कप लगा था दोस्तों। उसके बाद बाद में अगर आप और सॉफ्ट, अगर आपका टाइट हो गया है डो, तो आप थोड़ा सा दो चम्मच दूध डाल के और देसी घी डाल के इसको सही कर सकते हैं। मैंने देसी घी डाल के इसको सॉफ्ट मतलब मल दिया था हल्का सा हाथों से। वो वीडियो मुझसे स्किप हो गई थी। दोबारा मैंने खोल के पाँच मिनट दस मिनट रखने के बाद इसको हल्का सा घी लगा के मल दिया था। अब इसका लॉक बना लेंगे एक।
लॉक बनाने के बाद इसका छोटी छोटी लोइयाँ काट लेंगे। जितना बड़ा साइज़ आपको चाहिए gulab jamun का, बड़ा साइज़ चाहिए बड़ा साइज़ काटिए, छोटा चाहिए छोटा काट लीजिए। जिस तरह से आप बनाना चाहें वो आपके ऊपर डिपेंड करता है दोस्तों। बच्चों को खिलाइए, कोई नुकसान नहीं करता है। और गेहूँ के आटे से कोई डर भी नहीं है कि हमने ज़्यादा खा लिया है। बस इसका इतना ध्यान रखना है दोस्तों, इसमें क्रैक नहीं आना चाहिए। ये देखिए मैं आपको यही दिखा रही हूँ कि ये जो क्रैक नहीं आना चाहिए इसमें, अच्छे से मल लीजिए इसको। अगर हाथ में चिपक रहा है तो हल्का सा घी लगा लीजिएगा, हाथों में घी लगा लीजिए, डो में लगा लीजिए, आप जैसे इस तरह से बना लीजिए। सारे सारे गोले बना लीजिए, लोइयाँ कट करके सारे बना लीजिए। मैंने कुछ तो लंबे शेप में बनाए थे, ये देखिए ओवल शेप में बनाए हैं और कुछ मैंने गोल शेप में बनाए हैं। आपको जैसे पसंद हो वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। इस तरह से बना लीजिए दोस्तों। क्रैक नहीं आना चाहिए, देखिए किसी में भी क्रैक नहीं है, सारे एकदम मैंने सॉफ्ट एकदम गोल गोल बने हैं। और क्रैक आने से क्या है, ये तेल में जाके फट जाएंगे, इसलिए ते इसका ध्यान रखिएगा, क्रैक नहीं आना चाहिए। इधर मैंने एक कढ़ाई ले ली है, इसमें मैं दो कटोरी पानी लगा लूँगी। आप किसी से भी नाप के पानी लगा लीजिए, कप भी ले सकते हैं, दो कप पानी या दो कटोरी पानी, और डेढ़ कटोरे हम चीनी इसमें डालेंगे दोस्तों। और चाशनी चिपचिपी नहीं बनानी है, जैसे मतलब एक तार दो तार की नहीं बनानी है। चीनी खाली अच्छे से उबाला आ जाए हमारी चाशनी में, पानी में बॉयल हो जाए, बस खाली अच्छे से इसको बॉयल करना है चार से पाँच मिनट के लिए। पाँच मिनट आप इसको बॉयल कर लीजिएगा। बस हल्की सी चिपक, हल्की सी आ, मतलब इस तरह से लगे कि चिकनी सी हो गई है। अभी दिखाते हैं आपको इस तरह से। ये देखिए दोस्तों, गैस हमारी ऑन है लेकिन धीमी है, इसलिए इसमें अभी बॉयल नहीं आया है। इलायची तोड़ के डाल देंगे, चार इलायची मैंने, तीन से चार, आप दो भी ले सकते हैं जैसे आप पसंद करें। इधर मैंने से थोड़ा सा थोड़ा food कलर इसमें डाला है। आपके पास केसर के धागे हों तो आप उसको भी डाल सकते हैं इसमें। केसर के धागे इसी समय डालिएगा, जब पानी हमारा बॉयल हो, गर्म हो जाए तब डालिएगा। ये मैंने थोड़ा सा हल्का सा येलो कलर, बिल्कुल लाइट येलो, नींबू कलर जो लेमन कलर बोलते हैं वो डाला है, food कलर है। सो थोड़ा सा डालेंगे, बिल्कुल मामूली, कि हमारी चाशनी में कलर आ सके। आप डालना चाहे डालिए, नहीं डालना चाहे ना डालिए, स्किप कर सकते हैं दोस्तों।
इधर देखिए, चाशनी हमारी हल्की सी चिकनी चिकनी जैसे उंगलियों में रखो तो चिकना चिकनापन आता है, इस तरह से इसको करना है। ज़्यादा एक तार की या दो तार की नहीं बनानी हमको चाशनी हमको चाशनी खाली बस अच्छे से पानी में चीनी मिल जाए। ये देखिए, चिकनापन हो बस, इस तरह से बना लीजिएगा। और इसको थोड़ा गुनगुना रखिएगा, गरम जब gulab jamun हम बना के डालेंगे तो गरम हो, चाशनी ठंडी नहीं होनी चाहिए दोस्तों। तो धीमे से इसको पका के और ढक दीजिएगा। इधर मैंने कढ़ाई में देसी घी ले लिया है दोस्तों। आप देसी घी में बनाना चाहें देसी घी में बनाइए, रिफाइंड में बनाना चाहें रिफाइंड में बना सकते हैं, आपको जैसे अच्छे लगते हो, ठीक लगता हो उस तरह से बनाइए आपको। वैसे देसी घी का अलग ही स्वाद होता है दोस्तों, चाहे थोड़ा लीजिए लेकिन देसी घी में बनाने के बाद इसका टेस्ट अलग आता है, अच्छा आता है, बहुत टेस्टी बनते हैं दोस्तों। अगर आप लोगों के पास आ, मिल्क पाउडर ना हो दोस्तों तो आप दूध की मलाई भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मलाई ये ध्यान रखिएगा ठंडी ना हो, रूम टेम्परेचर पे हो या थोड़ा गुनगुनी हो, मतलब ठंडी होगी तो हम मिलाएंगे, फेंट के डालना है आटे में, नहीं तो वो क्या है मक्खन निकल आएगा। इधर हमने एक टेस्टिंग के लिए डाला है, देखें कहीं फटेगा तो नहीं दोस्तों। अगर ये हमारा सही लगता है तो इसमें और डाल देंगे हम अभी। नहीं, हमारा फटा नहीं है दोस्तों। फ्लेम हमें लो से मीडियम रखनी है, फ्लेम हाई नहीं करनी है, नहीं एकदम से लाल हो जाते हैं, ऊपर कलर आ जाता है लेकिन अंदर कच्चे रह जाएंगे, इसलिए इसको लो से मीडियम फ्लेम में धीमे धीमे सेक लेंगे। सात से आठ हमने gulab jamun डाल दिए हैं, ऐसे सारे धीरे धीरे सेक के। और चाशनी हमें गर्म ही रखनी है, ठंडी चाशनी नहीं रखनी है। सेकने के बाद इनको सीधे उसी में डालना है, कहीं निकालना नहीं है कि आप निकाल के इसको संभाल के रख दें, बाद में चाशनी में डालें, नहीं, ऐसा नहीं करना दोस्तों, तुरंत चाशनी में डालना है। और चाशनी ठंडी हो जाए तो उसको गर्म कर लीजिएगा। चाशनी बॉयल होती है तो और ज़्यादा अच्छी रह, अच्छा रहता है, उसमें gulab jamun हमारे सॉफ्ट बनते हैं, अंदर से भी रस भर जाता है अंदर इसमें। देखिए कलर आ गया है, अब इनको निकाल लेंगे हम। आज दोस्तों सॉरी, माफ़ कीजिएगा, मेरा कैमरा कुछ गड़बड़ कर रहा है, लाइट फोकस नहीं कर पा रही है, कभी लो हो रहा है, कभी मतलब लाइट अच्छे से नहीं पड़ रही है इसमें, तो उसके लिए माफ़ कीजिए दोस्तों। ये देखिए कैमरा बहुत गड़बड़ कर रहा था, क्या हो रहा हो रहा हो गया था पता नहीं। ये देखिए मैंने सेक के चाशनी में डाल दिए हैं, चाशनी हमारी गर्म है, मैंने जैसा कि बताया ठंडी हो तो गर्म कर लीजिएगा चाशनी। अभी तो हमारी चाशनी गर्म है, सो इसमें gulab jamun अच्छे से नहा लें, इनको डुबा डुबा के रखिए ताकि ये हमें खाने में टेस्टी लगे और सॉफ्ट हो जाए। ये देखिए हमने तुरंत निकाल के दिखाए हैं, अभी मैंने इसे मतलब छोड़ा नहीं था। सो दोस्तों आप लोगों को मेरी recipe पसंद आई हो तो प्लीज़ like शेयर subscribe कर दीजिएगा। बाय बाय दोस्तों।